अब लाइन नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका हमारी यूटूब चैनल टेक्निकल डीके पर मैं हूं दिनिस और आप देख रहे हैं टेक्निकल डीक यूटूब चैनल मैं आज आपको इस स्क्रीन रिकॉर्डर के बारे बताने वाला हूं जिसके मदद से आप अच्छे से और डबली इन और ए सी ओ और डी ए र यह सर्च कर लेना आपको और यह पहले ही नमटर पर यह एप्लिकस ना जाएगा कि यह तेरा मिकाप्लिक सेने इसके रिकॉर्डर एंड वीडियो केप्चर माई वीडियो को रिकॉर्डर में आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्टिन में भी देदूंगा तो आप वहां से भी सिद्धे डाउनलोड कर शकते हैं तो दोस्तों यह इस्टॉल हो रहा है कि ढए प्रूब एंड वह प्रूब एंड वहाँ राउनलोग रहा है जिस्टॉल हो इसका रहा है वह अज़िस्टॉल हो बताव भी सिद्टॉब एंड वहा बग़ और टॉब एंड वहाँ भी रहा है तो दोस्तों यह application इस्टोल हो गया है अब मैं इसे open करता हूं तो यहां पर हमारे सामने यह ऐसा option आ गया है हम इसे scroll down करते हैं आगे आगे scroll करते हैं और start करते हैं और इसको allow allow करते हूं और कि यह सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स को option पर थाड़ नमबर बर है न यह तो दोस्तों हमने settings को option प्लिक कर लिया है अब वीडियो रिजुलेशन को 720 पी रहने देना है और इसे 720 पी रहने देना है पेल अप्सन को और सक्रिंड नमबर आफसन है यहाँ पर आपको 2Mbps मिलेगा जहाँ पर आपको 5Mbps कर देना है और यह fps है थाड़ नमबर आपसन इसको ऐसे ही रहने देना है और record audio को option है यह इसको आपको चलो ही रहने देना है और यह एक option है so the record window इसको चलो रखना है और hide the recording window when recording इसको आपको बंद ही रखने देना है और यह countdown आपको 3 शेकेंड का ही रखना है तो इसके बाद आपको screen recording करनी start कर देनी है और आप screen recording करनी start भी हो जाएगी मैं अभी screen recording कर रहा हूँ इसलिए मैं आपको screen recording करके नहीं बता सकता क्योंकि 2 screen recording एक साथ नहीं हो सकती इसलिए आप screen recording करना आप इस बटन पर क्लिक कर लेना और यह start वाले option पर क्लिक करके आप screen recording को start कर सकते हैं और फिर आप screen recording अच्छी तरीके से कर सकते हैं तो दोस्तों को screen recording के बारे में बताया वीडियो को like, say and subscribe को subscribe कर देना thanks for watching